तो रोमर रेंस एक वार फिर से बनने वाले हमारे अंडिस्प्यूटिड चैंपियन ग्राउन जोल दोजा 24 के लिए रोमर रेंस और सोलर सिखाव का मैच अभी से हो चुका है कंफर्म ग्राउन जोल गंदर आने वाले हमारे बेश्ट इंकारनेट ब्रॉक लेस्नर जै उसो भी कब जोइन करेंगे रोमर रेंस और जिम्मी उसो को साला कुछ इस वीडियो कंदर मैं आपको बताने वाला हूँ तो भाई स्वागत है आफसे लोगों का एक और Q&A वाली वीडियो में तो यह स्पेशल Q&A वाली वीडियो होने वाली है जै उसो कब आईगा मैं आपको बता तो जैसे हमने पहले सोच के रखा था आ जीम्मी उसो के बारे में पूछते हैं कि आप कहां से हो तो देखो भाई मैं दिली से हूँ और कोश्चन पूछते हैं वो कहते हैं गोल्डबग कर लास्ट मैच हो सकता है कर डबल डबली कंदर बिल्कुल भाई होने वाला है गोल्डबग कर लास्ट मैच क्योंकि गोल्डबग अगर डबल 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 सब्सक्राइब करने वाले इसके बारे में ज्यादा बात करूंगा नी वीडियो डाल रखे इसके बारे में चैनल पे तो आप लोग जाकर चेक आउट कर सकते हो यह तो हम सभी को पता है कि उट्टी से रोम वरींस को रहेंगे पिर बाद में क्या को इक नौलिज करके जॉइन वह सकते हैं क्या आइं फ्रॉम कश्मीर आयां बिगेश्ट फैन फॉर यू नेम लेना प्लीज भाई वाई बाप तो बहुत सही कही है आपने कि कोड़ी रोड्स रोम अरेंस को राने वाले हैं पिर क्या पता कोड़ी रोड्स इकनॉलें पर जॉइन हो जाइन हो जाए लेक जहां पर भी बात आती है ना कि रोम अरेंस रही से युनिवर्सल चैंपर बनेंगे या फिर अंडिस्प्रूड चैंपर बनेंगे बनेंगे अब लोगों ने वह वीडियो नहीं देखिए तो जड़ी से जाइन करने वाले हैं सारा कुछ बता रहता है तो वीडियो को जाकर चुरू देख लेना फिर उपर आई बटन पर लिंक कर दियो करके आप लोग इस वीडियो को देख सकते हो चलता है जो कर निकल के सामने है पुरवेश के ने भाई की तरफ से कि रोक रोमर रेंस की साइड है क्या तो देखो भाई रोक रोमर रेंस की साइड हुआ करते थे लेकिन अब नहीं है आपको रोक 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 के साथ ही देखने को मिलने वारे हैं इसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटर वीडियो बना रही होगी तो वहां से भी जाकर आप लोग इस वीडियो को देख सकते हो आई ने एक और कुछन पूचा है वो कहता है कि भाई से लिए वीडियो ब्राइब कर दो हुआ है इनको वापस देखने को नहीं मिलने वाला बहुत अच्छी रिए रिवाइस इनकी नहीं है और रहे हो खता हुए क्पड़ ने कि भॉम्र पत्चिस ये बहुत जादा चांसे डंडी जीता है इसको बहुत ज़्यादा चांसे जो के निकल के सामने तरफ से गयाता है कि Rock का मैच Seth Rollins और CM Punk के साथ होगा जहां तक भाई मिलको लगता है कि Seth Rollins और Rock का मैच हो सकता है फ्यूचर के अंदर यह दोनों एक दूसरे को टैग टीम के अंदर फेस कर चुकर रेसलमेनिया के अंदर तो इनका मैच शाय से हमें और मैच करवाती है तो यहां पर शाय से चांशे होंगे जिला फाटो जिम्यूस ओकितरा आकर शाय से हल्प कर सकते है रोमरीज की तो जिला फाटो अपना डेब्यू करेंगे तब रोमरीज हो जाए करेंगे लेकिन क्राउन जोल कंदर हलके लका चांसे है नहीं पर को बिलेगा तो गुंतर को निप्टाएंगे उसके बाद चांसे दोंगे किसी और दूसरे रैसलर के जांसना रिटायर होने वाला तो जांसना का मैच गोल्डबक के साथ हो सकता है गोल्डबक और जांसना का मैच डबल डबली कंदर एक बार भी हमको देखने को नहीं मिला लांस टाइम डबल डबली जांसना वसेज गोल्डबक के वाला मैच कर वास अत्किया जो कि बाई एक बार भी नहीं हुआ है एक और कोशन पूस्ते हों कहता है कि क्या डबल डबली कभी फिन बैलर और सामी जेन पर फोकस करेगी फिन बैलर के लिए तो फिन बैलर को काफे अब्दुल्ला भाई की दर्फ से इस बार का स्रवाइवर सीज में वार गेम्स देखने को मिलेगा चाहिसे मैं आपको वाला पोस्टर दिखाया था सवाइवर सीज वार गेम्स का जा पर भाई 10 वार गेमस बताया रहा है एक सेड में रोम और इंस के साथ कुर्टी रोट्स कोई भी मैच होना होगा डबल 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 एक अंदर नहीं होगा वो शायद से सीथे रेसल मेनिया के अंदर होगा उसके बाद एक और कुछन निकल के सामने है विकास भाई की तरफ से क्राउन जोल में गुंथर मैच होगा उसमें क्या ब्रॉक लेसन अपना रिटन कर सकते विडियो नहीं देखे तो जल्दी से बादी वीडियो देखो इसका वाई पॉस्तिबिलिटी इसको बताए उपर आपको आई बटन पर लिंक मिल रही होगी वहां से जाकर आप लोग इस वीडियो को जल्दी से देखो विकास भाई ने एक और कोश्ण पूस्ता है कि क्या क्राउन जोल में जो ट्याइं काफी ज्यादा चांसे रहें हैं यहां पर एक रोक आने के नौर्मल सी भाथ वी जिताएंगी और आप बहुत ज्यादा चांस है उसके बहुत जादा आ सकते हैं जिस तरह मनें बिल्कुल भी एक्सपेट ने करा कि करने के लिए करने के लिए प्रफॉजन था उन्होंने का था कि अंकल कॉटी बात आते हैं थे डेधे डिल्टक के अधर वू ओडिने के वह ज्यादा इंट्रेस्ट दिखाने थी अंकल हावडी ओपर जितना की वो ब्रेव वायट में दिखाती थी तो शायद यही वो रीजन है जिससे की मंडे नाइट रोग उपर हमें अंकल हावडी और उनके पुरी वायट से फैशन देखने को भी नहीं मिल रही है सभी निया कि वायट फैक भाई मुझे कमेंट भी बता सकते हो और जिन जिन भाईयों को मैंने वीडियो के अंदर को पिक क्या है वो सारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना तो कि आपको बता है मैं इस चैनल के उपर छोटे मोटे की वायने करते रहता हूं वीडियो को लाइक भी जरू करते हैं अगर आप लोग भई पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो और कि मैं मिलता हूँ आप सबसे अपने अगली है नेक्स्ट वीडियो में